चलिए, तो अब शराब को लेकर एक खबर आ रही है कि अगर शराब पीते पकड़े गए तो सरकार जुर्माना लेकर नहीं छोड़ेगी, बल्कि आपके पिताजी से भी मार खलवाने खिलवाने का पूरा इंतजाम करेगी। खबर है कि अब अगर शराब पकड़े पीते हुए आप पकड़े गए और पहली बार पकड़े गए तो आपको जुर्माना लेकर सरकार छोड़ देगी। आपके पीछे पीछे आपके घर पर उत्पाद विभाग की टीम पहुंचेगी और वहां पर एक पोस्टर लगाएगी। पोस्टर पर आपका नाम लिखा जाएगा, उसके नीचे आपके पापा का नाम लिखा जाएगा और उसके नीचे लिखकर बताया जाएगा कि शराब पीते हुए यह लड़का पकड़ा गया है और इतना रुपया जुर्माना लेकर यह छूटा है। और उसके बाद से लिखा जाएगा कि इस बार तो जुर्माना देकर छूट गया, लेकिन अगली बार पकड़ा जाएगा तब कितने साल के लिए अंदर जाएगा, इसका पूरा का पूरा विवरण दिया जाएगा। मतलब कि आपके घर पर पोस्टर चस्पा हो जाएगा और पोस्टर चस्पा होगा तब लोग कह रहे हैं कि अब तक तो था कि लोग जुर्माना देकर छूट जाते, लेकिन अब सरकार पिताजी से मार खिलवाने का पूरा इंतजाम करवा रही है। मतलब आप ऐसे समझिए कि कोई 18 साल 20 साल का लड़का पकड़ा गया तो उत्पाद विभाग की टीम उसके घर पर जाएगी और उसके पिताजी के नाम के साथ पोस्टर लगाएगी और तब 18 साल 20 साल के लड़का जो लोग कह रहे हैं उसके मुताबिक जूता निकाल कर पीटेंगे कि तुम ऐसा काम क्यों कर रहा है। बाकी अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। शराबबंदी को लेकर इस समय यह बड़ी खबर आ रही है कि सरकार की तरफ से एक नया आदेश दिया गया है। नया आदेश यह है कि अगर शराब पीते हुए पहली बार कोई पकड़ा गया तब जुर्माना देकर आपको छोड़ दिया जाएगा, इसमें सरकार कुछ नहीं करेगी। लेकिन जुर्माना देकर छोड़ने के बाद उत्पाद विभाग की टीम, पुलिस वाले आपके घर पहुंचेंगे और वहां पर जाकर एक पोस्टर लगाएंगे। पोस्टर पर लिखा होगा कि फलानवा आपका क्या नाम है और उसके बाद आपके पिता का नाम, और पिता के नाम के बाद लिखा जाएगा कि इस बार शराब पीकर पकड़ा गया तो इतना रुपया जुर्माना देकर छोड़ दिया गया और अगली बार पकड़ा जाएगा तब एक साल के लिए भीतर चला जाएगा, मतलब कि जेल में चला जाएगा। और कुल मिलाकर अब सोशल मीडिया पर लोग इसके बारे में मजाक भी कर रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि अब पोस्टर लगाकर सरकार जाकर पिताजी को भी कहेगी, पापा को भी कहेगी कि अब जूता निकालकर इसको मारिए, क्योंकि अब तक जुर्माना देकर पहली बार पकड़े गए तो लोग बच जाते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं होने वाला है। बल्कि अब अगर पकड़े गए तो जुर्माना तो लगेगा ही, उसके बाद आपके घर पर जाकर पोस्टर लगेगा और पोस्टर में केवल आपका नाम नहीं रहेगा, बल्कि आपके नाम के साथ साथ उसके नीचे लिखा रहेगा कि आप किसके बेटे हैं, मतलब कि आपके पापा का नाम भी उसी पोस्टर पर लिखा जाएगा और वो पोस्टर आपके घर के बाहर चस्पा कर दिया जाएगा, चिपका दिया जाएगा। दरअसल बिहार में मद्य निषेध विभाग के अधिकारियों को बार बार शिकायत मिल रही थी कि हमने पहली बार किसी को शराब पीते हुए पकड़ा और उसको जुर्माना लेकर छोड़ दिया, लेकिन वो अगले दिन फिर से बैठकर शराब पी रहा है और फिर से उस दिन पकड़ाया, फिर छोड़ा गया, फिर अगले दिन शराब बैठकर पी रहा है। तब अब मद्य निषेध विभाग ने बड़ा फैसला लिया। मद्य निषेध विभाग के अधिकारियों ने आदेश जारी कर दिया कि अब अगर हम पकड़े जाएंगे या कोई भी पकड़ा जाएगा शराब पीकर तो पुलिस उसके घर पर पहुंचेगी, उसके घर पर जाकर एक पोस्टर लगाएगी जिस पर उसके उसके पिताजी का नाम लिखा होगा और एक रिकॉर्ड वहीं पर बना दिया जाएगा कि अब व्यक्ति इतने बार शराब पीकर पकड़ा गया, पहली बार पकड़ा गया तो क्या हुआ, दूसरी बार पकड़ा जाएगा तो क्या हुआ, और दूसरी बार पकड़ा गया तो जेल से छूटकर आने के बाद अब तीसरी बार पकड़ा जाएगा तो क्या होगा। मतलब कि उसका पूरा का पूरा इतिहास उसके पापा के नाम के साथ घर के बाहर पोस्टर पर लटका दिया जाएगा और पोस्टर आने जाने वाले लोग भी देखेंगे, पुलिस जब पहुंचेगी तो पुलिस भी देखेगी, उत्पाद विभाग की टीम के अधिकारी भी देखेंगे और जब जो वहां से गुजरेगा वह आदमी उस पोस्टर को देखेगा। तो फिलहाल अब अगर बिहार में रहकर आप शराब का सेवन करते हैं तो आपके लिए बुरी खबर यही है कि आपके घर के बाहर पोस्टर चिपक जाएगा। अगर घर के बाहर पिताजी के नाम के साथ पोस्टर नहीं चिपकवाना है, अगर आपको नहीं कहलवाना है कि इस कि हम शराब पीते हैं और प्रचारित नहीं करवाना है, तो शराब पीना छोड़ दीजिए, नहीं तो अब नया आदेश आ गया है और हमने आपको बताया कि आपको तो पुलिस छोड़ देगी लेकिन आपके घर पर पोस्टर चिपका देगी और पोस्टर पिताजी के नाम के साथ चिपकेगा और उसके बाद क्या होगा इसके बारे में सिर्फ आप मन में कल्पना कीजिए। बाकी अब तक जो जानकारी आई है उसे हमने आप तक पहुंचा दिया। आगे इसके बारे में अगर कुछ और जानकारी आती है, कुछ और डिटेल आता है तो उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। हम जनता जंक्शन के माध्यम से आप तक तमाम जानकारी पहुंचाते रहेंगे। आप जनता जंक्शन के साथ जुड़े रहिए। अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए और अगर Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।